इंडियन क्रिकेट टीम के हिट मैन रोहिट शर्मा आज काफी ज्यादा चर्चा में हैं अमूमन भारत का ये स्टार बैट्समैन अपनी दमदार बैटिंग के लिए सुर्खियों में रहता है लेकिन इस बार उनका सुर्खियों में बने रहने की वज़ा कुछ और ही है दरसल श्रीलंका की गिलाफ पहला टेस्ट चार मार्च को खेला जाना है लेकिन इससे पहले ही रोहिट शर्मा की ट्विटर अकाउंट से कुछ ऐसे ट्विट हुए है जिससे अंदाजा यही लगाए जा रहा है कि उनका ट्विटर अकाउंट हैक हो गया है रोहिश शर्मा की ट्विटर अकाउंट से एक दो नहीं बलकि एक के बाद एक तीन ऐसे अचंभा करने वाले ट्विट कर दिये गए जिसे देख कर हर कोई हैरान है उनके ट्विटर अकाउंट से सबसे पहले ट्विट किया गया कि उन्हें सिक्के उचालना बेहत पसंद है खास कर जब वो उनके पेट पर आके गिरे इसके बाद रोहिश शर्मा ने ट्विट किया मौदुमक ही बढ़िया वैक्सिंग बैक का काम करती है रोहिश शर्मा यही नहीं रुके उन्होंने ट्विट किया कि ग्रिकेट बॉल खाने लायक होती है सही है ना रोहिट के ऐसे ट्विट्स पर उनके फैंस तो हैरान है ही वही उनके साथी ग्रिकेट डर यूजेन रिचेहल हर ग्रिकेट एक्सपर्ट हर शब भोगले भी काफी हैरान है वो भी रोहिट के ट्विट को रिट्विट करते हुए उनसे उनकी खैरियत पूछ रहे है वही रोहिट के फैंस ये तो मान रहे हैं कि उनका अकाउंट हैक हो चुका है लेकिन हैरानी उन्हें इस बात की और जादा है कि भार्दिकर के टीम के कफ्तान का ट्विटर अकाउंट आखिर कैसे हैंखो सकता है वही दूसरी तरफ कुछ लोग मज़े भी ले रहे हैं तंज बरे लहजे में लोग ये कह रहे हैं कि आज महाशिवरात्री पर रोहित ने कुछ जादा ही भांग पी ली है और नशे में वो बहकी बहकी बाते कर रहे हैं अब हकीकत क्या है ये तो फिलाल अभी किसी को भी नहीं पता क्योंकि रोहित की तरफ से इस मामले पर अभी किसी भी तरह का कोई जवाब नहीं आया है वैसे ज्यादा तर लोग तो यहीं मान रहे हैं कि रोहित का ट्विटर अकाउंट हैक हो चुका है क्योंकि हाली में कुरूनाल पांडिया का भी ट्विटर अकाउंट है कर लिया गया था हाला कि भार्थी क्रिकेटरों का लगातार साइबर बुलिंग का शिकार बनना कोई छोटी बात नहीं है खेर आपको बता दी कि रोहित शर्मा को तीनों ही फॉर्मैट में कप्तान बनाया गया है और वो ऑस्ट्रेलिया में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ल कप के लिए भी टीम इंडिया को तैयार कर रहे हैं रोहित हमेशा से ही अपने प्लेयर्स को मौका देने के ले जाने जाते हैं उनकी बैटिंग का हर कोई दिवाना है जब वो अपनी लैं में हो तो किसी भी गेंदवाजी करम की धच्या उड़ाने का मांदा रखते हैं डेस्क रिपोर्ट चौपाल दरफण